Ratan Tata ये वो नाम है जिसे सुनने के बाद दिल और दिमाग में सिर्फ एक ही चीज़ आती है, वो है रिस्पेक्ट। क्योंकि वो इतने बड़े आदमी होने के बावजूद भी एक सादी सिंपल लाइफ जीते हैं। Ratan Tata sir होते हुए भी ऐसा कभी नहीं हो सका कि हमारे देश बिजनेस के मामले में कभी पीछे रहेगा। जब जब हमारे देश पर मुसीबत आई है, जिस मुसीबत से कोई बिजनेसमैन या फिर इंडस्ट्रियलिस्ट ही बचा सकता हो, तब तब Ratan Tata sir पहले सामने आए हैं। और बात करें मुश्किल से मुश्किल समय की, जैसे कि लॉकडाउन में भी Ratan Tata sir ने पंद्रह सौ करोड़ रुपए तक डोनेट कर दिए थे। जब Ratan Tata sir ने देखा कि भारत में ऐसे बहुत सारी मिडिल क्लास फैमिलीज रहती है जिनका परिवार तो बहुत बड़ा है लेकिन उनके पास सिर्फ टू व्हीलर है। हमारे लोग धूप में, बारिश में, ठंड में सिर्फ बाइक पर ही ट्रैवल करते हैं और वो भी दो लोगों की जगह तीन चार लोग बैठ जाते हैं क्योंकि उनके पास महंगी कार खरीदने के पैसे नहीं होते। तब Ratan Tata ने दुनिया की सबसे सस्ती Nano car बनाई। इससे पहले जब हमारे देश में IPL मैच हुआ करते थे तब चाइना की ओप्पो या वीवो जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज होती थी और वो उसे ज़्यादा पैसा खर्च करके IPL की जो स्पॉन्सरशिप होती थी वो अपने नाम कर लेती थी। पूरे IPL में हर तरफ vivo IPL vivo IPL ही दिखाई देता था, जो बिल्कुल भी पसंद नहीं था इंडियंस को। चाइना को लेकर हमारे लोग पहले ही बहुत गुस्से में है और चाइना माल का यूज़ नहीं कर रहे हैं और कोई इंडियन कंपनी इतने पैसे को खर्च करने के लिए तैयार नहीं है कि वो इसे खर्च करके IPL की स्पॉन्सरशिप ले ले और चाइनीज़ कंपनियों को पीछे छोड़ दे। तब Ratan Tata sir ने IPL की स्पॉन्सरशिप अपने नाम कर ली। तो इस बार IPL vivo IPL नहीं बल्कि टाटा IPL के नाम से सुनाया जाएगा। और एक बात आपको बता दें कि कुछ समय पहले Ratan Tata sir को बोला गया था कि आप IPL team खरीद लो, जैसे Mukesh Ambani और शाहरुख खान ने खरीद रखी है, लेकिन उन्होंने नहीं खरीदी। इस बार जब बात देश पर थी तो IPL team ही नहीं बल्कि उन्होंने पूरी IPL ही खरीद ली। तो guys, this is the power of Ratan Tata. आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर करिएगा और ऐसे अमेजिंग और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।